नवंबर का महीना अब जाने को है, लेकिन बिहार में मौसम का मिजाज कुछ अजब ही बना हुआ है। बीते कुछ दिनों से ठंड ने असर दिखाया है। रात और सुबह के तापमान में उतार चढ़ाव नजर आ रहा है। इस बीच पटना समेत कई इलाकों में तड़के सुबह कोहरे की वजह से विजिबिलिटी प्रभावित हो रही है, जिसके चलते हवाई यातायात पर असर नजर आ रहा है। कोहरे और लो विजिबिलिटी के चलते पटना एयरपोर्ट पर सुबह के समय फ्लाइट की लैंडिंग प्रभावित रही। पटना मौसम केंद्र के मुताबिक अगले कुछ दिन अभी ऐसा ही मौसम रहेगा। तापमान में उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार हैं। रविवार को पटना समेत 14 शहरों में न्यूनतम पारा कुछ ऊपर चढ़ा है। अधिकतम तापमान में भी कई जगह बढ़ोतरी नजर आई। प्रदेश में रविवार को सबसे ज्यादा तापमान मोतिहारी में रहा, जहां पारा 32.2 डिग्री तक पहुंच गया। पटना में अधिकतम तापमान 29.3 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। प्रदेश में और जिलों में पारा ऊपर गया, उनमें भोजपुर में 29.8, गोपालगंज में 31.6, छपरा में 29.8, औरंगाबाद में 27.8, कैमूर में 27.7, बांका में 27, मुजफ्फरपुर में 27.4 दर्ज किया गया। वैशाली में 29.7, बेगूसराय में 29.9, शेखपुरा में 29.7, पूर्णिया में 29.8, अररिया में 31 डिग्री तक पारा चढ़ गया। किशनगंज में अधिकतम तापमान 30 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। सूबे में तीन जिले ऐसे रहे जहां पारा नीचे गया, उनमें गया प्रमुख है, जहां अधिकतम तापमान 27.7 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार राज्य में अगले दो दिनों के दौरान कई जगहों पर पारा ऊपर जा सकता है। राज्य में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री ऊपर जाने के आसार हैं। रविवार को गया दूसरे दिन भी सबसे ठंडा रहा। इस जिले में न्यूनतम तापमान 10.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। राजधानी पटना में न्यूनतम तापमान 14.2 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। आज कार्तिक पूर्णिमा है। इस मौके पर राजधानी पटना समेत अलग-अलग जिलों के गंगा घाट पर लोग स्नान के लिए पहुंचे हैं। इस दौरान सुबह का मौसम शुष्क बना रहा। सुबह कोहरा रहने की वजह से विजिबिलिटी प्रभावित रही। एक बार फिर से बता दें कि नवंबर का महीना अब जाने को है, लेकिन बिहार में मौसम का मिजाज कुछ अजब ही बना हुआ है। बीते कुछ दिनों से ठंड ने असर दिखाया है। रात और सुबह के तापमान में उतार चढ़ाव नजर आ रहा है। इस बीच पटना समेत कई इलाकों में तड़के सुबह कोहरे की वजह से विजिबिलिटी प्रभावित रही, जिसके चलते हवाई यातायात पर असर नजर आ रहा है। कोहरे और लो विजिबिलिटी के चलते पटना एयरपोर्ट पर सुबह के समय फ्लाइट की लैंडिंग प्रभावित रही। वहीं पटना मौसम केंद्र के मुताबिक अगले कुछ दिन अभी ऐसा ही मौसम रहेगा। तापमान में उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार हैं।
रविवार को पटना समेत 14 शहरों में न्यूनतम पारा कुछ ऊपर चढ़ा है। अधिकतम तापमान में भी कई जगह बढ़ोतरी नजर आई। प्रदेश में रविवार को सबसे ज्यादा तापमान मोतिहारी में रहा, जहां पारा 32.2 डिग्री तक पहुंच गया। पटना में अधिकतम तापमान 29.3 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है।